आप लोग जानते हैं मैं आजकल मंशियाद के आदी लोगों पर रिसेर्च का रहा हूं लोग क्यों बनते हैं एडिक्ट होने की वज़ा क्या होती है और कौन से ऐसे सरकमस्टांसे हैं फेमली बैक ग्राउंड है सहुबत हैं कौन से ऐसी चीज़ें जिनकी वज़ा से हमारे यंग्स्टर्स नशे के आदी हो जाते हैं वो मन्शियात का इस्तमाल शुरू कर देते हैं अपने लिए अपने गरवालों के लिए और अपने मौशरे के लिए वो ना सिरफ एक बोज बन जाते हैं बलके वो मजीद खराबी का भी बाइस बनते हैं मैं अइन्धा आने वाले दिनों में एक आसी फाउंडेशन भी बनाने वाला हूँ जिस फाउंडेशन का मकसद सिरफ एडिक्शन की इवेरनेस देना है कि एडिक्शन क्यूँ होती है और एडिक्शन के पीझे कोई सी ऐसी وجहाद हैं पनिकी जानते हैं, ज़े जाने हैं यसी का श班 इसका शकार होती है। ना सुर्फ़ ऐसे खादानों के बच्चे जो तालीम याफता नहीं हैं, बलकि बहुत तालीम याफता का गादानों के नौिजवान जो हैं , वो भी इसका शकार हो जाते हैं और फिर सबसे जो मुश्किल काम होता है वो Rehabilitation है मैंने जतने भी मनशियात के आदी लोगों के इंटर्वियूस किये उसमें मुझे जो सबसे ज्यादा रेशो नजर आई वो सोहबत हैं लिए तो आईए मैं आपको भी चंद एक मनशियात के आदी लोगों के इंटर्वियूस दिखाऊंगा जिन से आपको अंदाजा हो सकेगा कि इसकी कौजिस क्या हैं इसकी वजुहात क्या हैं और क्यूं जो नौजवान हैं वो इसका आदी हो जाते हैं आप लोग इसको शेयर जरूर कीजिएगा दूसर तक पहुंचाएं और अगर आपने अभी तक हमारा यूट्यूब चैनल सब्सक्राइब नहीं किया तो जरूर कीजिए ताके मेरी आइंदा आने वाली रिसर्च आप तक जरूर पहुंच सके थैंक यू सो मच कैनल सब्सक्राइंस पर आपनेडिम इस्कोटना भीचा की। So when I started and some days is gone now, I feel I'm going in a day. So I'm just leave now. After again, I'm start now. Okay, आपने कितनी दफा इसको छोड़ने कोशिश की है? I have like six years, six time, I have like good hospital. Alhamdulillah, I'm in England, around Manchester, seven years. I've spent my life there seven years. So I'm working there, good money, everything is there, good now. I'm not taking too much drugs in England. So when I'm reaching my country, I don't know what's going on with my people, you know, my new generation. So Pakistan में क्या लोग इसको ओफर करते हैं, आपको क्या करते हैं, और इसके डिलर्स खुद आपको बंचाते हैं? हां जी, जायरी बहात है, starting में तो आपको पता कहते हैं, यह वहरी दुश्मन को भी न यह नश्या लगना चाहिए. So starting, your friend help you, take it, take it, take it, then after, when spent 10-15 days, after they're saying, you give the money and you take drugs. So we're going outside and meet our people, dealers, they're selling our drugs, like so many people, they take it, not even me, my new generation, 90% they take our drugs now, ice is imported now, new generation totally take our ice. So I don't know what's going on with my people. यह बता हैं के आप इसको अभी जो है वो जो ऐसे यह एक्स्रेश जो सिग्रेट से इसको शुरू करते हैं, जी, जी, और पर आहिस्ता आगे चलते जाते हैं, जी, जी, आप नौजवानों को क्या पेगाम देना चाहते हैं, आप पड़े लिखे नौजवान, मैं नौजवा लेनेरे, लेना चाहिए, बट डेड़े वाइट, आपक हैसे निमेट रहती है, लिमेट तो रहती हैं, बिल्कुल निमेट लेती हैं, आपको कुछ चीज़ की समझने लगती हैं, आप कहते हो, कि मैं जस नशा कर लूँ और बस उसके आगे कुछ भी नहीं, के मैं जहां से मर आमेन जी ये एक और बंदा एक बाई खड़ा है वो कुछ थोड़ा सा उसको माजूरी भी हो गई है उसे पूछते हैं कि कहां से उसने नशे शुरू किया इसकी वज़ा क्या थी और उसके बाद ये इस माजूरी तक कैसे पहुंचा बाद जी यारा दोस्ता थे विच बेठे सा थे वह उते लागे हैं कि तो शुरू की था मतलब पहली जड़ी डोज लई सी ओ सिग्रेट तो शुरू की ती चर्स तो की ती कैसरा की थी स्नैक तो मसन के सोंगना उना से ना गतानी थे उद्रो तो उस वज़ा तो फिर अगो आस्ता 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 ठीक हैं दे आगे